Hello everyone, welcome to Study Rumble. I am Tushar and इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आपका चाइना का एक nuclear fusion reactor है जिसका नाम है EAST, जिसको हम artificial sun भी कहते हैं, तो इसने अभी अभी जो आपका एक हाईएस्ट टेम्परेचर का न्यू रिकॉर्ड बनाया, एक world record बनाया, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे और ये भी जानेंगे कि आपका nuclear fusion रिएक्शन क्या होता है, ये किस तरीके से आपका nuclear fission रिएक्शन से अलग है और इंडिया इस टेक्नोलॉजी में कहाँ पे खड़ा है, ये भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को विदाउट एनी डिले और देखते हैं सबसे पहले आपकी न्यूज़ क्या है। सो देखिए, आपने काफी सारी जगह पर इस तरीके के आर्टिकल्स देखे होंगे। Chinese artificial sun experimental fusion reactor sets new world record. Okay, यहाँ पे देखिए मैं आपको एक और इंडियन एक्सप्रेस का भी आर्टिकल दिखाता हूँ, कटआउट दिखाता हूँ। Explain what is China's artificial sun experimental fusion reactor that has set a new world record या फिर न्यू रिकॉर्ड। तो देखिए इस तरीके का ये पूरा आपका एक रिएक्टर देख सकते हैं, यहाँ पे EAst यहाँ पे लिख रहा होगा, आपको दिख रहा होगा EAst, तो ये आपका रिएक्टर का नाम है। अब देखिए EAst ये कोई रिएक्टर का नाम नहीं है, तो एक बेसिकली एक्रोनिम है, इसकी फुल फॉर्म मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। बट देखिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बार nuclear fusion और फिजन रिएक्शन का अंतर समझाना चाहूंगा, सो that आप ये जो पूरा टॉपिक है इसको आसानी से समझ पाएं, क्योंकि इस पूरे टॉपिक में आपका जो nuclear fusion रिएक्शन है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और आप देख भी सकते हैं यहाँ पे देखिए इस तरीके के आपके कुछ रिएक्टर के इमेजेस हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अंतर क्या है आपका nuclear fusion और फिजन रिएक्शन में, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए जो आपका nuclear fusion होता है, पहले ये समझते हैं। तो देखिए nuclear fission में क्या होता है, एक आपका एक बड़ा एटम लेते हैं, एक हैवी एटम लेते हैं और उसको हम ब्रेक करते हैं दो छोटे छोटे एटम्स में। जैसे कि जो आपका यूरेनियम होता है फिजन रिएक्शन में बेरियम और क्रिप्टन में टूट जाता है। वहीं दूसरी तरफ जो आपका nuclear fusion होता है इसमें हम क्या करते हैं, दो लाइट एटम्स लेते हैं, दो हल्के एटम्स लेते हैं और उनकी एक रिएक्शन करा के हम एक हैवी एटम बनाते हैं, फिर एक बड़ा एटम बनाते हैं, ठीक है। तो nuclear fission में क्या होता है, आपका एक बड़े एटम को हम स्प्लिट करते हैं दो डॉटर न्यूक्लियाइज में, ठीक है, यानी दो छोटे छोटे न्यूक्लियस में उसे हम कन्वर्ट करते हैं। वहीं nuclear fusion में क्या होता है, हम क्या करते हैं, दो लाइटर न्यूक्लियस लेते हैं, यानी हल्के न्यूक्लियस लेते हैं और उनको कन्वर्ट करते हैं मतलब हैवियर वन में, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। इसके अलावा देखिए जितने भी आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उन सभी में आपकी जो एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है वो आपकी nuclear fission रिएक्शन से ही प्रोड्यूस की जाती है। इवन जो आपके एटम बॉम्ब्स होते हैं उनमें भी आपकी यूरेनियम और प्लूटोनियम की हम nuclear fission रिएक्शन कराते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया nuclear fission होता है। इसके अलावा आप देखिए जो आपका nuclear fusion होता है, ठीक है, मैं फ्यूजन की बात कर रहा हूँ, ये आपकी होती है सन के अंदर, यानी जो सन एनर्जी प्रोड्यूस करता है वो nuclear fusion रिएक्शन के थ्रू करता है, ठीक है। यानी वहां पे क्या होता है, आपके दो छोटे हल्के एटम्स फ्यूज होकर एक बड़ा एटम बनाते हैं और उसमें बहुत सारी एनर्जी निकलती है, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपका जो हाइड्रोजन बॉम्ब होता है ये भी आपका थर्मो nuclear fusion रिएक्शन पे ही बेस्ड होता है, ठीक है। अब देखिए आपको मैं दोनों रिएक्शंस का जो डिफरेंस है एक एनिमेशन के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पे देखेंगे एक यूरेनियम का एटम है, इसको एक न्यूट्रॉन आके हिट करता है। आप यहाँ पे देखेंगे एक न्यूट्रॉन आ रहा है ना, ये हिट कर रहा है इसको। जैसे ही इसको हिट करता है तो आपका ये जो यूरेनियम का एटम है आप देख रहे हैं दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, एक बेरियम और एक क्रिप्टन, ठीक है। तो आपने देखा यूरेनियम जो कि एक आपका हैवी एटम था, ये दो हल्के एटम्स में ब्रेक हो गया, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और फिर इस रिएक्शन से आपके जो और न्यूक्लियाइज, वो सॉरी, और जो आपके न्यूट्रॉन्स निकले उन्होंने और आपके यूरेनियम के एटम्स को हिट किया और इस तरीके से आपके जो रिएक्शन है चलता रहा, ठीक है। ये तो हो गया आपके nuclear fission. इसमें क्या हुआ, एक यूरेनियम जो कि आपका एक हैवी एटम था दो हल्के एटम्स में टूट गया, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूं nuclear fusion की, तो देखिए इसमें क्या होता है, यहाँ पर आप देखिए आपके पास दो एटम है, अब आपको दिखेंगे यहाँ पे, ये देखिए दो एटम्स है, ड्यूटेरियम ड्यूटेरियम, ये आपके बेसिकली आइसोटोप्स होते हैं हाइड्रोजन की, ठीक है, वन एच टू इसको हम बोलते हैं। तो इसमें आप देखेंगे आपके देखिए दोनों कंबाइंड हो रहे हैं, इससे देखिए आपका क्या हो रहा है, एक तो एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है, और यहाँ पर आप देख रहे हैं एनर्जी रिलीज होने के बाद आपका एक हीलियम बनता है एटम, ठीक है, आप देख पा रहे हैं, और इसमें क्या हुआ, आपका एक न्यूट्रॉन निकल गया। अभी आगे चल के न्यूट्रॉन क्या करेगा और आगे आपकी रिएक्शन को प्रोसीड करेगा, समझ पा रहे हैं आप। तो यहाँ से आपने देखा कि आपके दो छोटे छोटे हल्के एटम्स मिलके एक बड़ा एटम बना रहे हैं, एक हैवी एटम बना रहे हैं, और इससे क्या हो रहा है, आपकी बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ यहाँ से आपको nuclear fission और फ्यूजन का डिफरेंस समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब देखते हैं हाल ही में हुआ क्या है, ठीक है। तो देखिए जो EAST है इसकी फुल फॉर्म है experimental advance super conducting tokamak, ठीक है। क्या है इसकी full form, experimental advance super conducting tokamak. आप ये ध्यान रखिएगा, हो सकता है आपके किसी UPSC के एग्जाम में आ जाए, ठीक है। तो इसने बेसिकली ये है क्या, मैं आपको समझाता हूँ। पहले तो ये आपका एक nuclear fusion reactor है, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया कि चाइना का एक nuclear fusion reactor है। ये बेसिकली कोशिश ये कर रहा है कि जिस टाइप से सन आपकी एनर्जी प्रोड्यूस करता है nuclear fusion रिएक्शन के थ्रू, उसी की बिल्कुल कॉपी ये कर पाए, उसको ये रेप्लिकेट कर पाए, उसकी मिमिक ये कर पाए। तो देखिए इसने हाल ही में क्या किया है, 216 Million Degree फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर को अचीव किया था 101 सेकंड्स के लिए। और देखिए बहुत बड़ी बात है, कोई छोटी बात नहीं है। अगर मैं आपको इसको डिग्री सेल्सियस से बताना चाहूँ तो आपके मान लीजिए 120 Million Degree Celsius का टेम्परेचर था जो कि इसने अचीव किया था। और मैं आपको एक एवरेज बता रहा हूँ कि जो सन का आपका टेम्परेचर होता है ये आपका 15.5 से लेकर 16 मिलियन तक का होता है। कितना होता है, 15.5 मिलियन, मतलब ये एक माना जाता है इतना होता है। ऐसा यहाँ पे जाके किसी ने नापा नहीं है, बट जो रेडिएशन वहाँ से निकलता है और उस सबको अगर आप कैलकुलेट करें तो 15.5 से लेकर 16 मिलियन तक का टेम्परेचर का आपको रेंज मिलेगा सन का, ठीक है। तो आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट 8 टाइम्स है ये, आप समझ रहे हैं, ऑलमोस्ट 8 टाइम्स टेम्परेचर इसने अचीव किया है। इसके अलावा देखिए 101 सेकंड के लिए तो इसने आपका 120 Million Degree Celsius को अचीव किया। इसके अलावा देखिए फर्दर फॉर अनदर 20 सेकंड इसने जो टेम्परेचर रेंज थी इसको और बढ़ा दिया और ये 288 मिलियन फ़ारेनहाइट्स तक पहुंच गया, यानी 160 मिलियन डिग्रीज तक ये पहुंच गया। अब आप यहाँ से कह सकते हैं ये 10 टाइम्स ये हॉटर हो गया सन से। अब देखिए पता है प्रॉब्लम क्या है, ये कोई ऐसा नहीं है कि हमने इससे पहले कभी इस तरीके की nuclear fusion के जो आपके टेम्परेचर होते हैं रिएक्शन के इसको अचीव नहीं किया। मैं आपको बताता हूँ लास्ट ईयर जो आपका साउथ कोरिया का भी एक रिएक्टर उसने भी इसको अचीव किया। इससे पहले कुछ और ऐसे आपके कह सकते हैं अटेम्प्ट्स करे गए हैं जिसमें हमने इस टेम्परेचर को अचीव किया है, इस टाइप के टेम्परेचर्स को अचीव किया, नॉट दिस टाइप, इससे थोड़े कम टेम्परेचर्स को हमने अचीव किया है। बट प्रॉब्लम ये है कि उस टेम्परेचर को हम बहुत देर के लिए सस्टेन नहीं करवा पाते, क्योंकि हमारे पास इस तरीके के मटेरियल्स हैं जो इतने हाई टेम्परेचर को आप कह सकते हैं सहन कर सकें। आप समझ पा रहे हैं, क्योंकि देखिए कोई वैसा टेम्परेचर नहीं जिसमें अपने घर में सब्जी पकाते हैं। ये हम बात करें 120 Million Degree Celsius की, या फिर आप अगर इसी रेंज को ले लें, सन वाली रेंज को ले लें 15.5 मिलियन टू 16 मिलियन, ये वो रेंज है जिसपर अगर कोई हजारों किलोमीटर दूर पर भी अगर आप हैं तो आप जल के लाइक राख हो जाएंगे। आप समझ पा रहे हैं? तो आप सोचिए देखिए 120 Million Degree Celsius क्या होता है, आप समझ पा रहे हैं ग्रेविटी की हम किस टेम्परेचर रेंज की यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो देखिए अभी ये तो खैर अपने आप में एक अचीव एक फीट अचीव किया है चाइना ने, बट इसके अलावा मैं आपको बता दूं ये जो EAST है इकलौता आपका रिएक्टर नहीं है चाइना के अंदर। मैं इसके अलावा भी आपको भी दिखाऊंगा कि चाइना इसके अलावा भी तीन और nuclear fusion reactors को ऑपरेट कर रहा है, वो फंक्शनल है उनके वहाँ पे, ठीक है। बट अभी थोड़ा सा हम और इसके बारे में जानते हैं भाई EAST है क्या। सो देखिए जो आपका EAST जिसको हमने अभी फुल फॉर्म देखी, तो ये आपका एक एडवांस nuclear fusion reactor है। तो मैंने आपको बता ही दिया कि ये क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है कि जो सन के अंदर जो प्रोसेस है पूरा एनर्जी जनरेशन का उसको रेप्लिकेट कर सके। और देखिए जो आपका पूरा रिएक्टर है आपके चाइना के हेफेई में है, ठीक है। हेफेई में आपका एक इंस्टीट्यूट है of plasma physics of Chinese academy of sciences है, यहाँ पर ये आपका पूरा लोकेट है और ये आपका ऑपरेशनल है 2006 से। तो आप सोच सकते हैं 2006 से ही ये काम कर रहा है, ठीक है। और अभी इसने एक world record बना दिया, ठीक है। इसके अलावा देखिए मैंने जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ये इकलौता नहीं है चाइना के अंदर, इसके अलावा भी देखिए चाइना के अंदर आपको और रिएक्टर्स मिलेंगे, जैसे कि एच एल टू रिएक्टर, ये आपका 2002 में बनके तैयार हो गया था, तब से काम कर रहा है। इसके अलावा देखिए जे टेक्स्ट है। इसके अलावा देखिए लास्ट ईयर ही, ये आप देख पा रहे हैं लास्ट ईयर के एक रिएक्टर है जिसका नाम है एच एल टू एम, इसने अपनी वर्किंग शुरू कर दी थी। और ऐसा बताया जा रहा है जो आपका ये एच एल टू एम है ये चाइना का लार्जेस्ट और most advance nuclear fusion experimental research device है, ऐसा बताया जा रहा है। और देखिए अब आप यहाँ पे लाइक माइट बी वंडरिंग ना, आप भी सोच रहे होंगे कि ये जो इतने बड़े हम टेम्परेचर रेंज की बात करें 15 मिलियन, 120 मिलियन, 100 मिलियन के रीच कैसे होता है? अब ऐसा तो है नहीं कि भाई नीचे आग लगा दी उससे ही रीच हो जाएगा, आपने गैस जला दी, कोई आपने बर्नर्स जला दी उससे ही रीच हो जाएगा, ऐसा तो है नहीं ना। तो देखिए होता क्या है कि इस हाई टेम्परेचर रेंज को अचीव करने के लिए हम यूज करते हैं सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स। यहाँ पे आप ये देख पा रहे हैं ये लंबी लंबी ये क्या है, ये सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स है, ठीक है। अब देखिए क्या करती हैं, ये एक हाई स्ट्रेंथ मैग्नेटिक फील्ड बनाती है। इससे क्या होता है, आपकी जो गैसेज होती है उनका टेम्परेचर धीरे धीरे रेज होता है, ठीक है। अब धीरे धीरे से मतलब ये नहीं कि एक डिग्री दो डिग्री, मतलब वो सीधे स्किप करता है हजारों डिग्रीज में, ठीक है, एक हजार, दो हजार, तीन हजार, इस तरीके से। और उससे क्या होता है, आपकी जो गैसेज है वो कन्वर्ट हो जाती है प्लाज्मा में। अब आप यहाँ से मेरे से ये सवाल पूछ सकते हैं कि ये प्लाज्मा क्या होता है। तो देखिए प्लाज्मा क्या होता है, आपकी एक आयोनाइज्ड फॉर्म होती है गैस की। अब आयोनाइज्ड माने इसमें क्या होता है, जो आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और जो आपके न्यूक्लियस है, यानी न्यूक्लियस अगर आप बोले तो न्यूक्लियस जो ये सेपरेट हो जाते हैं। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स और न्यूक्लियस अलग अलग हो जाते हैं आयोनाइज्ड फॉर्म में, यानी प्लाज्मा फॉर्म में, ठीक है। और उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, nuclear fusion रिएक्शन को करवा सकते हैं। बट वही प्रॉब्लम क्या है कि जब हाई टेम्परेचर रेंज पे पहुंचता है तो उसको हम सस्टेन बहुत देर तक नहीं करवा पाते, क्योंकि हमारे पास जो मटेरियल्स हैं, चाहे वो कोई भी मटेरियल आप ले लें, चाहे वो टंगस्टन ले लें या कोई और मटेरियल ले लें या फिर कुछ आप एलॉयज बना लें इस तरीके के, वो इतने टेम्परेचर को बहुत देर के लिए सस्टेन नहीं कर सकते, यानी सहन नहीं कर सकते, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो यहाँ से आप समझ गए कि चाइना ने क्या अचीव किया है, किस तरीके से अचीव किया है। और चाइना का आप देख ही रहे हैं कि चार चार इनके पास ये जो nuclear fusion reactors है, तो आप कह सकते हैं कि हाँ चाइना बिल्कुल ये जो आपकी फील्ड है nuclear fusion की, इसमें एक्सेल कर रहा है, इसमें काफी आगे है और बाकी सभी देशों से, चाहे वो यूएसए ही क्यों ना हो, मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि चाइना यहाँ पे आगे है। बट आप पूछेंगे कि बाकी देश क्या कर रहे हैं, तो देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ साउथ कोरिया का। लास्ट ईयर देखिए साउथ कोरिया ने 20 सेकंड के लिए 100 मिलियन डिग्रीज का टेम्परेचर को अचीव किया था अपने एक nuclear fusion reactor में, जिसका नाम क्या था, के स्टार, यानी Korea super conducting tokamak advance research, ठीक है। ये इसका एक बेसिकली नाम है इनके nuclear fusion reactor का। और इसमें उन्होंने क्या किया था, 20 सेकंड के लिए 100 मिलियन डिग्रीज के टेम्परेचर को अचीव किया था। देखिए साउथ कोरिया का बता रहा हूँ, तो अब यहाँ पे आप सोच सकते हैं कि ठीक है साउथ कोरिया भी ठीक ठाक देश है, अच्छा वो डेवलप्ड कंट्री है, आगे बढ़ रहा है। तो आप सोचेंगे भाई इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया क्या सो रहा है, क्योंकि हमारे देखिए nuclear fusion reactors तो ऑलरेडी हैं बट nuclear fusion नहीं है। तो आप सोच सकते हैं कि भाई इंडिया क्या कर रहा है।
सो देखिए मैं आपको बता दूं, India along with other 34 nations ITER का पार्ट है। अब देखिए ITER क्या है, ITER है आपका इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर, यानी बेसिकली आपका एक रिएक्टर बनाया जा रहा है। 1985 में बेसिकली इसको लॉन्च किया गया था, ये जो आपको पूरा प्रोग्राम है, और ये फ्रांस के अंदर, ठीक है। तो इसमें क्या कर रहे हैं हम, एक जैसे ये आपकी nuclear fusion reactors हैं, तो इसी तरीके का हम क्या कर रहे हैं, एक थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर बना रहे हैं जिसमें हम nuclear fusion की जो स्टडी है इसको प्रॉपर्ली कर रहे हैं, ठीक है। और देखिए ITER में अगर आपको मैं मेजर मेंबर्स बता दूं तो वह आपके China, the European Union, India जैसा कि मैंने आपको बताया, Japan, South Korea, Russia and the United States. और देखिए ITER से आपको एक 2006 का एग्रीमेंट याद रखना है, क्योंकि इस एग्रीमेंट में ये कहा गया कि जो ऊपर के आपके सेवन मेंबर्स हैं ना, ये बेसिकली कॉस्ट शेयर करेंगे इस प्रोजेक्ट के कंस्ट्रक्शन की, और जो भी इसके अंदर ऑपरेशन होगा या फिर कभी इसको डिकमीशन भी करना होगा तो इसके अंदर जो भी कॉस्ट आएगी वो बेसिकली सेवन मेंबर्स शेयर करेंगे आपस में। और देखिए मैं बता दूं इसमें जो मेजर चंक है वो दे रहा है आपका यूरोपियन यूनियन। अगर आ, मैं आपको एक रफ आइडिया दूं तो अराउंड शायद forty six point something percentage का जो इसका एक्सपेंसेस है उनको बियर करा आपका यूरोपियन यूनियन। और अगर मैं आपको बताऊं इंडिया का, तो इंडिया अराउंड 9.1% का इसका एक्सपेंस उसको बियर कर रहा है। बट इसके अलावा देखिए इंडिया ने अपनी एक्सपर्टीज बहुत ज़्यादा दी है यहाँ पे। और ये आपको बता दूं कि अगर ये सब कुछ सक्सेसफुली होता है, क्योंकि पहला ऐसे बताया जा रहा है कि 2025 में पहली बार ट्राई करेंगे nuclear fusion का जो आपके टेम्परेचर है इसको अचीव करने की, 2025 में ये पहली बार ट्राई करेंगे, अभी तो ये बन ही रहा है। तो जब जो भी रिजल्ट्स आएंगे उसमें इंडिया इक्वली कह सकते हैं आप एक भागीदार होगा, जो भी चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो उसमें इंडिया इक्वली पार्टनर रहेगा, ठीक है। तो ऐसा बताया जा रहा है कि अगर ये सक्सेसफुल हो गया, क्योंकि इसमें जो हम ये जो प्रोजेक्ट है आपका बताया जा रहा है चाइना का हो चाहे कोरिया को, उससे बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये। तो ऐसा बताया जा रहा है कि इसके जो रिजल्ट्स होंगे काफ़ी प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स होंगे। अच्छा, इसके अलावा देखिए इसमें इंडिया का एक रोल है ITER में। मैंने जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इंडिया इसमें 9.1% की कॉस्ट बियर कर रहा है, तो इंडिया का कुछ रोल तो है ही यहाँ पे। सो देखिए इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन है, देखिए इंडिया ने अब तक इसमें प्रोवाइड कराया है cryostat, cryogenic and cryo distribution system, ठीक है। अब देखिए आप सोचेंगे cryostat, cryogenic and cryo distribution system क्या होते हैं, तो मैं आपको बता दूं क्रायो वर्ड का ये जो मतलब है, इसका मतलब होता है लो टेम्परेचर, या फिर कह सकते हैं बहुत कम टेम्परेचर में किसी चीज़ को रखना, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपने ये क्रायोजेनिक वर्ड भी काफी बार सुना होगा, जब भी आप देखिए इसरो वगैरह के रॉकेट्स करने पढ़ते होंगे तो आप क्रायोजेनिक वर्ड पढ़ते होंगे कि इसरो ने किस तरीके से एक क्रायोजेनिक फ्यूल सिस्टम डेवलप किया है इंडियन रॉकेट्स के लिए, ठीक है। आपने पढ़ा ही होगा जैसे आपका जो PSLV है या फिर आपका जो GSLV है, उन सभी के अंदर हम क्रायोजेनिक जो आपका फ्यूल सिस्टम है उसको यूज करते हैं। तो बेसिकली क्रायोजेनिक क्या होता है, एक ऐसी साइंस है जो कि आपके लो टेम्परेचर से डील करती है, ठीक है। तो अभी इंडिया ने क्या किया है, क्रायोस्टेट जो कि आपका बेसिकली एक वैक्यूम कंटेनर है, एक वैक्यूम चैम्बर है, जो कि बेसिकली क्या करता है, एक बहुत ही लो टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है, ये प्रोवाइड कराया है इस ITER में। और ये जो आपका क्रायोस्टेट है ये बनाया किसने, आपको बनाया, मैन्युफैक्चर किया लार्सन एंड टूब्रो ने, जो कि आपकी एक इंडियन कंपनी है, ठीक है। तो इसने बेसिकली बनाया। और इसके अलावा देखिए जो आपका क्रायोस्टेट चैम्बर इंडिया ने प्रोवाइड कराया है, ये आपका वर्ल्ड का मैं बता रहा हूँ largest stainless steel high vacuum pressure chamber है जो कि अब तक का बनाया गया है। इसके देखिए अगर मैं आपको एक रफ आइडिया दूं, इसका वॉल्यूम है सिक्सटीन थाउजेंड मीटर क्यूब्स का। तो देखिए बहुत ही बड़ा ये आप कह सकते हैं एक वैक्यूम चैम्बर है। जैसा कि मैंने आपसे कहा भी था कि ये जो आपका ITER का प्रोजेक्ट है बहुत ही बड़े लार्ज स्केल प्रोजेक्ट है। और ये मैंने आपको बताया ही है कि ये जो आपका प्रोजेक्ट है इसमें जो आपका फर्स्ट प्लाज्मा टेस्ट होगा वो 2025 के अंदर होगा। यानी 2025 का टारगेट बना के रखा है कि हम अपना फर्स्ट प्लाज्मा अचीव करेंगे, टारगेट मतलब बनाए 2025 का, उसमें अचीव करेंगे, ठीक है। बाकी देखते हैं इसके क्या रिजल्ट्स होंगे और मे बी आप उम्मीद कर सकते हैं कि इंडिया को यहाँ से डेफिनेटली फायदा होगा ही होगा। और अगर मान लेते हैं सक्सेसफुल हो गया तो आप कह सकते हैं India will be one of the leading, आप कह सकते हैं कंट्री होगा इस nuclear fusion रिएक्शन की टेक्नोलॉजी में, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये जो पूरा टॉपिक था समझ में आ गया होगा, इंडिया यहाँ पे कहाँ खड़ा है, कहाँ पे इंडिया का स्टैंड है, आपको ये समझ में आया होगा। बाकी देखिए बात ये भी चल रही है कि इंडिया खुद के दम पे भी बहुत ही जल्द nuclear fusion के जो आपकी रिसर्च होती है इसको स्टार्ट करेगा, ऐसी बातें चल रही हैं। बट अभी इतना कोई प्रॉमिसिंग आप कह सकते हैं कोई डॉक्यूमेंट सामने आया नहीं जो कि ये दर्शा सके कि हाँ भाई nuclear fusion का जो आपका रिसर्च है इंडिया के अंदर बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। तो ऐसा कोई डॉक्यूमेंटेशन अभी आया नहीं है, बट बातें चल रही हैं। बहुत सारे साइंटिस्ट कह रहे हैं कि हमें खुद से अपना एक nuclear fusion प्रोग्राम शुरू करना चाहिए, जिस तरीके से हमने nuclear fusion प्रोग्राम शुरू किया था एक टाइम पर, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे सब कुछ समझ में आ गया होगा, सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, हर एक टर्म समझ में आ गया होगा और किस तरीके से हम इस टेम्परेचर को रीच करते हैं, ये भी मैंने आपको समझाने की पूरी कोशिश करी बहुत सिंपल शब्दों में कि भाई आपकी जो सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स होती हैं ये आपका बेसिकली एक हाई स्ट्रेंथ मैग्नेटिक फील्ड बनाती हैं, उससे क्या होता है आपकी जो गैसेज होती हैं वो प्लाज्मा में कन्वर्ट हो जाती हैं, जिसमें आपका क्या होता है जो आपका इलेक्ट्रॉन्स है और जो आपका न्यूक्लियस है वो अलग अलग हो जाता है। उसके बाद क्या होता है आपकी nuclear fusion रिएक्शन हम कराते हैं। बट अगेन मैंने आपको बताया इसका बैरियर क्या हमारे सामने, बैरियर यही है कि हम बहुत टाइम के लिए इस टेम्परेचर को सस्टेन नहीं करवा पाते, क्योंकि हमारे पास उस तरीके के मटेरियल्स नहीं जो इतने हाई टेम्परेचर को आ, कह सकते हैं आप बियर कर सकें, उसके सामने टिक सकें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, अभी के लिए इतना, जहाँ पे हम जानेंगे कुछ और नई नई बातें किसी और टॉपिक के रिगार्डिंग। चलिए बाय बाय, टेक केयर ना। अगर सेशन अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चलिए bye bye and keep preparing for your exam.